शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें आँअअज प्यूस अधिया ? तइम क्या हो गया ? every dry मेरा टाइम क्यों खरुआप कर रही youngest ? मुझे रोमैंस के लिए पुम्हें लेनी पड़ेगी मुझे अभे, यहां पे आपको रोमैंस के पड़िये कितनी देर हो गई है मुझे वहां वम्मी जी पापा जी सब बिना चाय के बैठे होंगे सदा, आर्ती संभाल लेगी तु मेरे हाथ की पनी कॉफी पियो यह की कब बनाया है तुना है बाट में तो प्यार बढ़ता है किसमत के लगी रोसे किसमत के लगी रोसे किसमत के लगी रोसे श्रता आई मम्मी जी मेरी माप मेरी रोमेंटिक लाइटे बीचे पड़ी है कुछ तो करना पड़ेगा आने दूसे ठीक है चाय अज आओ बिठाव आज जाने से पहले अमारसा चाय पियो नहीं पापा अभी बैठ गया ना तो इंटर्व्यू के लिए लेट हो जाँगा भे निकलता हूँ अब हमें लेंज के लिए शुक्रिया अरे यह हमने नहीं किया है यह कीरती ने किया है आपके लिए वरुन जीत बही शक्र खाके जाईए उससे आपका इंटर्व्यू ना बहुत बढ़िया जाएगा शुक्रिया शुक्रिया अरे आप क्या कर रहे हैं बैठे बैठे चाई खतम कीजिये और जाईए प्लंबर को बुला के लाईए प्रसोई का नल कप से टपटपा रहा है अरे मम्मी वो आपकी जमाने का नल है इस जमाने में नहीं चलेगा पापा मुझे लगता है हमें वो नल ना चेंज ही करवा देना चाहिए परता इसना ख़चा करने की क्या ज़र्थ होते मैं इसी को ठीक करा दूँगा पापा जितना पैसा आप उस नल को ठीक करवाने में प्लंबर को दे चुके है ना उत्रे में तो नया आ जाएगा मुझे तो लगता है कि हमें सारे बात्रूमों के नल चेंज करवा देने चाहिए है ना हाँ वैसे भी बाजार में कितने अच्छे अच्छे नए डिजाइन के नल आएवेर तो उने से कोई एक लिए लेंगे आ तो पिटा ये ममी पापा भी पुराने हो गए अमें भी वदन दो कि क्या पापा कैसी बात कर रहे चलिए अब मैं निकलता हूँ अरे वरु आपको बुला रहे हैं पंडित जी आयों आते हैं पंडी जी कुछ दिखाई दे रहा है क्या देखिए अगर ऐसी कोई बात है तो आप हमें बता दी जी क्योंकि कल से हमें बहुत है गबराट हो रही है अरे रितु अब का है इतना सारा लड्डू खा लेती है अब इतना मीटा खाएंगी तो गबराट तो होगी ना हंडी जी अब आप ही बता दीजी के हमारी ये गबराट ग्रादोश के वज़े से है या मिठाई काने की वज़े से देखें कुछ वक्तों इस घर पर बहुत भारी पढ़ने वाला है और ये तो इसमें साफ-साफ दिखरा है जन्ती से सबके लिए चाय वना लेते हूँ इस दोश को मिठाना असान नहीं है और ये फिलाल बढ़ता ही जाएगा क्या देखा हम कह रहे थे ये मिठाई की मज़े से नहीं है ये हमारे सच्चे मन की पोकार है जो पुरे सबने की तौर पर हमें आगा करनी की कोशिश कर रही है आप लोग माने ना बाने जरूर कुछ बहुत बुरा होने वाले करताride आप आप अश्याल अबगो जुटू हादो फिरे अब बहुत यह पाइमिली के वोटो फिंदो तो बड़ा हप्षगुन होता है शदा बेटा यह तूटा कैसे हाँ यह अचानक कैसे हो गया हमारे कशले हप्षगुन पशगुन पशगुन हो गारा है इसाही नहीं है नहीं भौवजीब ऐसा कुछ भी नहीं है सब कुछ तो ठीक है, और देखिए, मुझे तो कोई खरोज भी नहीं आई है, सब ठीक है अब हम कुछ कहेंगे तु सब कहोगे कि रितू बोलती रहती है लेकिन अबारी बात का यकीन कीजिए जरूर कुछ कलात होने बाला है हम कुछ जाएंगे पंड़ी के पास और उपाई लेकर आएंगे और खुद ही करेंगे आप सब कुछ इद्धा हो या ना हो, हम जा रहे जीटा, उनकी बात का बुरा मत मानिये बहुत घबराई हुई है वो अरे भाभी, रोज कुछ ने कुछ अप्चुकुन हो रहा है नहीं ममी जी, पुराई चाहे कितना भी दर्वाबरा खटखटा ले जब तक हम पूरे परिवार के लोग एक साथ हैं हमारा कुछ नहीं बिगार सकता है श्रकावित को ठीक कह रही है एक पल के लिए तो हम भी घबरा आ गये थे लेकिन हम सब साथ में हैं हमारे परिवार में कभी दरार आ ही नहीं सकती आप लोग सब जाहिए और पंडिट जी से जन्माश्मी की पूजा के बारे में आगे की बात कर लीजे तब तक मैं यह सब साफ कर देती हूँ और आप सब के लिए चाह ले आती हूँ जीकिए आप खर के सभी लोग यहीं हाल में ही है कोई देख लेगा ऐसे तू? पाती हूँ तुमारा हग बनता मेरा और ऐसे भी तुम्हें पता भी है? कितना चुपचुपा के हैं तुम्हें सप्राइज के ने? सप्राइज? मेरला ओँह तुम्हारे से जब्टी रूटी रूटी तुम्हें के दितने आज शाम दो शोगर मैंकिन अभयद खर में भी तो इतना काम है व कैसे हो का फिर? वह भाकियों को भी थोड़ा काम कर ले दू तुम्हें नहीं बता, तुम्हें आना पड़ेगा, मैं शाम को बेट करूँ तुम्हारा. कौन सी साड़ी पहन के जाओं फिल्म देखनें? यह वाली पहन लेती हूँ, पिंक वाली. शद्दा? तरीक. यह, क्या हो गया बेटा, तुम कपड़े बाहर का यह निकाली हो? वह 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 पुछ नहीं ममी जी, अलमारी काफी दुनों से गंदी पड़ी थी ना, तो बस यही सोचा कि कपड़े सब समेठ दू ठीक से. बेटा, हाद में बहुत दर्द हो रहा है, थोड़ा कसरत करवादो हमें. हाँ, ममी जी, क्यो नहीं, बैके ना? आहाँ, बहुत दुख रहा है, उफ! आहाँ, यह, बहुत जाद ही दुख रहा है. आराम से, आहाँ. अभी तो राद का खाना बनाना भी बाकी है, देर हो गई, तो अबे बहुत नाराज हो जाएंगे. कनो का ओतके माडना भी जाएंगे यहा स्झामा नाराज है. तक हम यहाँ बहुता, को बहुत बादख बाकी है, वहाराज है. मामी, पापा कर एब यही अरे। पापा पापा जल्दी आये। अरे वहां क्या है। अरे वर्ण बेटा, च्राइब। जा बात है? बहुत एक्सईलिट लगरे ओफाइ। ऑपापा आज हम पूरा परिवार साथ पे खाना कहाएंगे। क्योंकि ऐसी खुशकबरी है. अरे आप खुशी क्या है वो तो बताईए, खाना हम बना लेंगे. अना सारा काम बचा हुआ है, सब के लिए खाना भी बनाना है. अभे भी नीचे इंतिजार कर रहे हैं. दीदू. दीदू. अरे दीदू. रुके, आज आप खाना नहीं बनाएंगे. क्यों? क्योंकि आज आप सब हम सब के साथ नीचे चल के खाना खाएंगे. हमने खाना बनाया. क्या? पैसे कीरती, आज क्या खास बात हो गई है? वो तो नीचे चल के पता चलेगा. आज का पूरा खाना कीरती ने बनाया है. वो भी अकेले. वान है ना भावी. आपके लिए तो बहुत बड़ी बात होगी ना? क्यूंकि हमें तो आदत है. हमारे घर में रोज ही ऐसा खाना बनता है. है ना? तो अच्छा है ना भावी? आज आपकी इस आदत पे रोप नहीं लगी. दोनों बहनों का हाट एक जैसा है. यह उसी का कमाल है. भावी, मैं तो अभी तक इस बात का इंजार कर रहा हूं जिसके लिए कीरती ने हमें नियोता दिया था. तो सप्राइज यह है कि मुझे नौक्रे मिल गई और वो भी दोगनी तन खाब है. यह का बहुत ही अच्छी बात है. माता रानी के आशितवाद से तुम बहुत तरक्की करो. थैंक यू जाची. मुझे तो पहले सही हमारे वरून पर पूरा परोसा था. कि कुछ जबदस करेगा. एक दम सही का है पापा ने. मुबारक हो भाई. इसकी पार्टी में अलग से लूगा तुम्छे. अरे, बिलकुल. अरे, अखेले आप ही क्यू? हम सब मिलकर वालूंची से पार्टी लेंग अरे, मैं क्यों पीछे रहूं? कॉंग्राचिलेशन्स वरून. थैंक्यू सुनियो. वा, भाई, वा. मतब सब लोग ये बोल चुके है कि हमने वरून से कहा था कि वरून, तुम्हारी नौकरी पकी समझो. वड़े आयर सब के सब लाइन लगाने वाले. विकिन हम ये लाइन अच्छा चलिए, बाते बाद में करेंगे. खाना खा लेते वरना खाना टिंडा हो जाएगा. हाँ, खाना परोसे मैं भी तेरी मदद करती हूँ. अरे, नहीं दे, नहीं वीदू. चलिए, आज आप अराम से बैठेंगी और खाएंगे. हम आपको परोसेंगे. कहां वो पिच्चर हॉल में एक दूसरे को पॉपकॉर्म किलाती हूँ. पर नहीं, हमारे मसी में तो रूमेस है ही नहीं. अपेड, प्लीज आज के लिए माफ कर दीचे, सॉरी. क्या हो दीदू? वो इसे खाना तीखा लगा. क्या? अरे, प्लेट तो खाली है, बिना चेकें मिलची लगे. वो… मतलब, अभय का कहने का मतलब है कि मुझे हिच्की आरी है, इसलिए. आप मैं गया. मेशा अराझ वराज के लिजरे. कि इतने अच्छा लग रहे हैं तो, कि इतने अर्सेबान, आज पूरा परिवार हसीखुशी एक साथ खानना थाण था. हाँ भईया, अब बिल्कुल ठीक कह रहे हम चाहते हैं कि यह सुब बस हमेशा ऐसे ही रहे ठीक, तो फिर जिसके मन में जो है आज बोल ढालो एक ऐसी शुरुवात करो इसमें फिर कभी किसी तरह की भी गिले शिक्वे की गुंजाई शीनर है बिल्कुल ठीक का भाई सब लेकिन क्यों ना मन की भडास निकालने की बजाय हम वो चीज कहें जिसके लिए हम खुश हो चीक है इससे रिष्टो में मिठास बनी रहेगी और मैं तो आज बहुत ही खुश है और भगवान को धन्यवाद कहता हूं कि आज हम सब मिलकर साथ यहां बैठकर खाना खार है और हम खुश है कि अब हमारा परिवार पूरा है हम खुश है क्योंकि चाहे लाग पुराया हो लेकिन हम सब एक दूसरे से बहुत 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 प्यार करते हैं और हम इसलिए खुश है कि इस घर में आप कोई कमी नहीं है मैं खुष हूँकि इस परिवारमे मेरी सारी गल्तियों को माभ करके, मुझे इस घर में बेचियो अलग तयार दिया है और मैं खुष हूँ कि मेरे भापाई भादीने मुझ जैसी बलके मुझसे भी त्यारी बेटिया इस घर को दिया है हम तो केक से खुश हैं और हम स्मार्टपोन से भी जादा बैटे रहें नाइस यादी हमारे मम्मी पापा जादा बेस्ट है I love you मम्मी पापा और मुझे खुशी है इस परिवार से जिनों ने हमेशा अपना अश्रिवाद अपना प्यार अपना साथ मुझे बनाए रखां और मुझे खुशी है कि माता रानी में मुझे इतना भाकेशाली बनाए कि मैं इस अटूट परिवार का हिस्सा बन पाएं और हम खुश है क्योंकि वारुन जी हमसे इतना प्यार करते और उन्होंने हमें अपनी पत्नी चुना और आप सब हमारी लाग बुराईयों के बाद भी हमें इतना प्यार करते इसलिये हम खुश है पापा आप मेरे कुरू है अगर मेरे जिंदगी में थोड़ा सावी आपके जैसा बन पाया तुमें माल लूगा कि मैं अच्छा बेटा एक अच्छा पिता एक अच्छा पती एक अच्छा भाई और एक अच्छा इंसान मन बाया आज आपकी वज़े से हम सब साथ हूं और आज मैं सच मुझ बहुत खुश हूं माता रानी हम सब ऐसे ही मुस्कुराते रहें इस परिवार की किसमत की लकीरों पर सिर्ख फुश्यों की लकीरी बने सब कुछ अच्छा हूं काम हुआ मेरा? मैंने तुम से कहा था ना मैं तुम्हारा काम कर दूँगी सारी तयारी हो चुकी है पस कल उधर कोट में सुनवाई हुई और इधर तुम यहां से बाहर और फिर त्रिपाधी परिवार की बरबादी की उल्टी गिंती शुरू उनकी लिए ऐसी जहन्नुम जैसी जेल तयार होगी जिसका उन्हें अन्तासा तक नहीं है बिलकुल आप अदालत से क्या बताना चाहेंगे? कि खून रागेनी सिंघान्या नहीं किया है मिस्ति निशा के बयां के बाद अदालत ते फैस्ता लेती है कि उन्स्स रागेनी सिंघान्या को माईज़त बरी जागा किसमत से टकराती, उल्जी लकीरों को सुलजहाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग